और ये तुमारी एक पुरानी उसमें भी मैच हो जाएगी कोटा की ही है जब कोटा में क्लास 11 में गया मैं तो पहला पहला जहां पर घर लिया था उसका थोड़ा आपको डाइग्राम समझना पड़ेगा प्लॉट समझना पड़ेगा कि वो घर कैसा था नक्षे में फिर आप म एक कमरा इसकी गेट यहां पर एक यहां पर इसका यहां पर और यहां पर इस इस माई रूम समझते जाना राम राम से प्लीज यह समझाना जरूरी है यहां पर फिर में एंट्रेंस आ जाती है यह में गेट था ठीक है यहां पर मकान मालिक का घर खुद और यह दूसरा कमरा यह एक बात्रूम था और एक वाश्रूम था आप समझ गए होंगे इसमें मैं यह थोड़ा कमरा चोटा था मेरे पास यह सिंगल था इस रूम में दो और लोग रहते थे दोनों भाई थे यही की ही प्रिप्रेशन कर रहे थे ठीक है भई अब शुरू-शुरू में वहां जाक कर नहां दोकर पढ़ने वाले चातर थे आपने रात को दो तीन चार जितने वी बज़े तक ठीक है सुवह फिर थोड़ा लेट उटेंगे क्योंकि क्लासे शाम को होती थी ठीक है अब यह पढ़ रहे थे जान सुनना येस इस सीरियस और हालत खराब होने वाली है तो अगर क क्यानना है तो वह सुन सकते हैं तो क्या हुआ रात को फिर वही पढ़ना साथ के लेट तक दो तीन अराम से बच जाते थे आपने बच्पन में सुना होगा कि भूत बारा बज़े आते हैं वह पुराना हो गया आजकल जो लेटेस टाइम चल रहा है मार्केट में बूत बार सुनना थोड़ा सा और प्लॉट समझा दूं यहीं पर ही टेबल लगा होता था यहां पर चियर पढ़ रहा हूं अराम से कोई दिक्कत नहीं है ठीक है अचानक तीन बज़के पांच-दस मिनट पर बात्रूम में बाल्टी भरने की अवाज आती पानी से बाल्टी भरने की दालते हो तो वह शुरू शुरू पर बहुत तेज आवाज करती है जैसे पानी बढ़ता जाता है फिर उसकी आवाज कम हो जाती है तो बहुत तेज आवाज आई मुझे लगा कि शायद वह सामने कम्रे वाले होंगे और फिर एक डाउट यहा था पानी का रात को क्या कर रह सबूआ थीब लगा यही सेम सिनेरियो अगले दिन फिर हुआ यही सेम सिनेरियो अगले दिन सब आ तीन बजे के आसपास वह वापिस बादी बहुत है यह ञड़ा यह कौन है जो रात को और मज़े की बात जिस दिन मुझे रात को बाल्टी भरती हुई सुनाई देती थी उस दिन सुबह जब यह लोग उठते थे बात्रूम में हम तीनों की बाल्टियां भरी हुई मिलती थी सच बोल रहा हूं मजागनी कर रहा हूं अब मैं सुबह बहुत लेट उठता था उससे पहले यह लोग उठते थे यह बोलते थे कि हमें जो है वो बाल्टी पूरी की भरी हुई दिसकेशन हुआ आपस में इसने इन्होंने बोला कि चलो आज आज हम भी जग लेंगे तीन बज में एक बुड़े इंसान थे अंकल एक अंटी उनके बेटा और उनकी बहु रहती थी बस बच्चा बहुत चोटा था तो अब यह बात उनसे डिसकस की यहीं कहीं था मैंने का ऐसा तो नहीं है कि यहाँ आप रात को तीन बज़े बाल्टी भरते हो कि उन्होंने बोला हाँ बोले अपने ससुर जी को बोलते हो वह पापा बढ़ते हैं रात को तीन बज़े बाल्टी मैं रात को तीन बज़े क्यों बढ़ते हैं बोले उनकी पुरानी आदत है मैंने का अच्छा फिर मैंने को तीन बज़े बाल्टी भर लेते हैं बोले वह उनका एसा रहता है कि पान कठा करके मैं ठीक मैंने का बहुत सही मैं फिर बताया उनको कि हम तो डर गे थे रात तो तीन-तीन बजे बाल्टियां भरी जा रही है समझ नहीं आ रहा है ठीक यह कहानी का एंड हो गया चले गए फिर एक दो दस फंदा दिन बीचे फिर बारी आए किराया देने की द्यान सु कि अग्या अग्या पूले अंकल की तो डेथ हुए वे धाई साल होगे हैं अग्या थे सब्सक्राइब बताओ आप ऐसे मत बोलो मुझे डर लगता है आप क्या बोल रहे हो वो जो भी था वह भूत या जो भी उनकी आत्मा थी उस घर में थी और वह रात को तीन बजे कुछ डूरेशन के लिए कुछ 15-20 तीन बजे आके बाल्टी भर रही हैं बहुत बड़ी और सच में वहां पर सामने दिवार फोटो भी लगी हुई ड्राइंग रोम में ध्यान से देगो तो एक जगा नटकी हुई वोटो दादी जी हैं दादा जी गायब हैं ये बात फिर इंसे और उसके बाद में तुरंत अगले ही दिन खालू है तो अब तुम इससे खुद अंदाजा लगा दो जितना मैंने देखा सारा तुम्हें बताया अब होते हैं कि नहीं होते हैं कहां दिखते हैं दिखें नहीं हमें एसास हुआ पाद में हुआ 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 है हाँ फिर उसके बाद में वहिया हनुमान 40-24 गंटे घर में जाने की इम्मत नहीं हो रहे हैं कैसे जाएं क्या करें घर में जाके है मैं अब यह तुरंद बदलते हैं घर और फिर शिफ्ट कर लिया पटापट समझ मैं आप लोग भी बचके देए अपने